हेलो फ्रेंड्स, आजकल हम कर रहे हैं एक पूरी सीरीज STARGARDT'S DISEASE। जिस फैमिली में या जिस इंडिविजुअल को ये डिजीज डायग्नोज होती है वो ज़रूर ढूंढते हैं कि क्या इसके लिए कुछ भी हेल्प है या कोई भी ट्रीटमेंट या कोई भी असिस्टिव डिवाइस अवेलेबल है। उन्हीं लोगों के लिए हमने ये सीरीज तैयार की है, क्योंकि कुछ-कुछ चीज़ें उपलब्ध हो गई हैं ट्रीटमेंट के रूप में, असिस्टिव डिवाइसेस के रूप में, नई टेक्नोलॉजी से डेवलप हुए कुछ GADGETS, लेकिन ये STARGARDT'S DISEASE के पेशेंट्स तक पहुँच नहीं पा रहे हैं, क्योंकि ज़्यादातर पेशेंट्स ने जब कुछ साल पहले दिखाया होता है तो उन्हें यही बता दिया गया होता है कि इस डिजीज के लिए कोई ट्रीटमेंट नहीं है, और उसके बाद वो फिर घर पे ही बैठ जाते हैं और रेगुलर चेकअप्स नहीं कराते। तो यदि आपको भी STARGARDT'S DISEASE है या आपकी फैमिली में किसी को है या आप जानते हैं किसी को जिसे STARGARDT'S DISEASE है, तो जरूर उन्हें अवगत कराएँ इन लेटेस्ट डेवलपमेंट से। सो, सबसे पहले हम बात करेंगे कि चूँकि पेशेंट में सेंट्रल विजन इफेक्ट होता है, इसका मतलब उन्हें सामने की सीधी सीधी चीजें, जैसा कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि किस तरह का विजन होता है STARGARDT'S DISEASE में। पेशेंट को सेंटर में एक धब्बा दिखाई देता है और साइड की चीजें दिखती हैं, जिसकी वजह से वो अपने दिनचर्या के बहुत सारे काम जैसे ड्राइविंग या बिना चोट लगे चलना, सीधा चलना, बिना टकराए चलना या तेजी से वॉक कर पाना नहीं हो पाता। उन्हें सामने की चीजें देखने के लिए बार-बार अपनी गर्दन को मोड़ के साइड से सामने की चीजों को देखना होता है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व कुछ हद तक सॉल्व करने के लिए STARGARDT'S DISEASE के पेशेंट्स के लिए हमारे पास होते हैं प्रिज्म ग्लासेस। यूँ प्रिज्म ग्लासेस सदियों से अवेलेबल हैं, लेकिन इनका इस्तेमाल बहुत कम होता है। लेकिन STARGARDT'S DISEASE में ये इस्तेमाल उनके लिए बहुत ही फायदेमंद हो सकता है। यदि इन लोगों के चश्मे में प्रिज्म ग्लासेस लगा दिए जाएँ, जिसे हम आमतौर पे कहते हैं बेस इन प्रिज्म ग्लासेस, तो फिर इनके सामने का जो इन्हें काफी कम दिखता था, जिसे हम कहते हैं enlargement of the blind spot, वो काफी रिड्यूस हो जाता है। इसका मतलब सामने सामने का दिखना, जितना बड़ा एरिया उन्हें पहले नहीं दिखता था, अब वो थोड़ा सा प्रिज्म ग्लासेस पहनने से इंप्रूव किया जा सकता है। इसका मतलब उनका हैंडीकैप कुछ कम किया जा सकता है। और प्रिज्म ग्लासेस बहुत ही कॉमनली अवेलेबल और बहुत ज़्यादा महँगी वस्तु नहीं है। तो सभी STARGARDT'S DISEASE से जिन लोगों को परेशानी है उन्हें प्रिज्म ग्लासेस का ट्रायल ज़रूर लेना चाहिए और यदि उन्हें इससे फ़ायदा मिलता है तो वो इसे ज़रूर अपना लें। अब ये तो हो गए आम तौर पे मिलने वाले ग्लासेस, लेकिन खास करके STARGARDT'S जैसी डिजीजेस जिनमें कि सेंट्रल विजन अफेक्टेड होता है, उसके लिए एक बहुत ही हाईटेक ग्लासेस जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स पद्धति को इस्तेमाल करके बनाए गए हैं, वो भी अवेलेबल हैं। इन ग्लासेस का नाम है आयरिस विजन ग्लासेस। ये ग्लासेस यूएसए में डेवलप किए गए और अभी वहीं पे उपलब्ध हैं, जिन्हें आप ऑनलाइन कंपनी को अप्रोच करके ले सकते हैं। हालाँकि ये ग्लासेस अभी बहुत ही महँगे हैं। इसका मतलब ये करीब चार हजार डॉलर में मिलते हैं, करीब करीब आप समझिए साढ़े तीन लाख रुपए में ये ग्लासेस अवेलेबल हैं। लेकिन ये ग्लासेस जो हैं वो STARGARDT'S DISEASE में या और डिजीजेस जैसे कि एज रिलेटेड मैकुलर डिजनरेशन होती है या जुवेनाइल मैकुलर डिजनरेशन होती है, इन सभी केसेस पेशेंट्स में जिनमें सेंट्रल विजन अफेक्टेड है उनके लिए ये बहुत कारगर सिद्ध हो सकते हैं। अब इसके बाद कुछ और नई डेवलपमेंट्स हुई हैं जिनके बारे में हम अगले एपिसोड में STARGARDT'S DISEASE के ट्रीटमेंट के पार्ट के रूप में आपसे बात करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।